Best character combination for rank push. अगर आप ग्रैंड मास्टर जाने की सोच रहे हो तो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बहुत हेल्प करती है rank push के लिए। तो आज हम जानेंगे तीन ऐसे कैरेक्टर कॉम्बिनेशन स्किल जो सामने वाले टीम की गांड फाड़ देगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला character skill, एक्टिव स्किल में लेना है तसायु। अगर आप एक रसर प्लेयर हैं तो आपके लिए ये एक बेस्ट एक्टिव स्किल है। पैसिव स्किल में लेना है लुकेटा, जो 50 एचपी तक शील्ड पॉइंट इंक्रीज कर देती है परमानेंटली के लिए। एक किल पे 25 एचपी और दो किल पे 25, टोटल 50। और इसके साथ अगर आप एचपी बूस्टर लगा लेते हो तो 30 एचपी और टोटल एचपी हो जाता है 280। पैसिव स्किल में लेना है कायरोस, जो एक नहीं तीन एबिलिटी है इस कैरेक्टर के पास। अगर आपके पास ईपी नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली आपके पर सेकेंड टू ईपी देगा जब तक आपका ईपी फुल ना हो जाए। ये पहला एबिलिटी है। दूसरा एबिलिटी तभी शुरू होगा जब आपकी ईपी फुल ना हो जाए। ईपी फुल होते ही येलो कलर का एक पर्पल कलर हो जाएगा और उसी टाइम कायरोस आ जाएगा ब्रेकर मोड पर। अगर आप एनिमी के ऊपर फायरिंग करते हो तो उसकी वेस्ट बहुत जल्दी टूट जाती है। तीसरा एबिलिटी है शील्ड पॉइंट ब्रेकर। कुछ कैरेक्टर शील्ड पॉइंट देती है जैसे लुकेटा, एंटोनियो, सैनी। ये शील्ड पॉइंट कुछ ही बुलेट में ब्रेक कर देती है। पैसिव स्किल में लेना है जोटा। अगर आपकी एचपी डाउन है तो आप एक इनेमी को डाउन करते हो तो आपकी एचपी रिकवर होती है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉम्बिनेशन स्किल में, इमॉर्टल। एक्टिव स्किल में लेना है ओरियन, जो 200 ईपी से बढ़कर हो जाती है 300 ईपी। अगर ईपी 200 से ज़्यादा है तो ये कैरेक्टर अपनी स्किल ऑन कर सकता है और सामने वाले बंदे को तीन तीन एचपी डैमेज देता रहेगा। पैसिव स्किल में लेना है कायरोस, जो मैंने पिछले कॉम्बिनेशन स्किल में बताया, ये जल्दी ईपी बढ़ाने में काम करता है। तीसरा पैसिव स्किल में लेना है मैग्यूल। अगर आप इनेमी को डाउन करते हो तो ईपी मिल जाएगा और आप ओरियन यूज कर पाओगे जल्द से जल्द। पैसिव स्किल में लेना है हयातो। अगर आप एचपी कम है तो इनेमी को डैमेज ज़्यादा पड़ेगा। अब बढ़ते हैं लास्ट कॉम्बिनेशन स्किल पर, सर्वाइवल। एक्टिव स्किल में लेना है वोकोंग। इसके बारे में तो हर कोई जानता होगा, इसको बताने की ज़रूरत ही नहीं है। पहला पैसिव स्किल में लेना है लोकेटा, जो आपको मैक्स शील्ड पॉइंट देती है। आपकी एचपी 200 से 250 हो जाती है। अगर आप एचपी बूस्टर यूज करते हो तो आपकी एचपी 280 हो जाती है। पैसिव स्किल में लेना है केली, जो आपकी मूवमेंट स्पीड इंक्रीज कर देती है। चौथा पैसिव स्किल में लेना है मीसा। अगर आप ड्राइविंग करते हो तो कार की स्पीड इंक्रीज हो जाती है। अगर आप ड्राइविंग करते हो तो आप पे एम नहीं आएगा और डैमेज भी कम पड़ेगा 20% तक। अगर आप बी आर रैंक खेलते हो तो ये एक बेस्ट स्किल है। तो ये थी तीन बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन स्किल जो आप यूज कर सकते हो। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।